दोनों बाइक्स को हम डाल रहे हैं स्पोर्ट्स मोड पे। कैसी लगी फ्लाई बाय, मज़ा आया कि नहीं साउंड सुन के? आई थी आवाज़? दोनों गाड़ियां सेट है स्पोर्ट्स मोड पे। राइडर हमने चेंज कर लिए, मैं आ चुका हूँ टेन are पे। Hi guys, welcome back to my channel. Finally आप सबकी डिमांड पर आ चुकी है एक most demanding drag race between most popular super bikes of India. यहाँ पर है हमारी twenty twenty four Kawasaki Z X ten R और यहाँ पर है अपनी twenty twenty four Kawasaki Z nine hundred. दोनों की कीज़ यहाँ पर चेकआउट करो। सबसे पहले तो यार हेडलैम्प ऑन कर लेता हूँ। ये दोनों के आप लुक्स चेकआउट करो। लास्ट टाइम हमने C B R six fifty with Z nine hundred की ड्रैग रेस करी थी, जिसमें बहुत सारे लोगों के कमेंट आए थे कि यार टेन are के साथ भी लेकर आओ। अभी बूसा के साथ भी डिमांड आ रही, वो भी लेकर आने वाले हैं। तो देखो यार, वैसे तो बहुत सारे लोग बोलेंगे कि यार इसमें one twenty five P S की पावर है, इसमें दो सौ तीन पी एस की पावर है, नाइन्टी एट एन एम का टॉर्क है, हंड्रेड फिफ्टीन एन एम का टॉर्क है और ये टेन are है, तो कहीं ना कहीं दोनों का कॉम्पिटिशन बनता नहीं है। बट यार गाइस, जैसा कि मैंने बोला, दोनों ही मोस्ट डिमांडिंग बाइक है। साथ ही में एक रीज़न और है ड्रैग रेस करने का, because Z nine hundred अपने इनिशियल पावर के लिए मानी जाती है। फॉर श्योर देखो यार, गाड़ी वो जीतने वाली है टेन are, ऐसा कोई मतलब वर्डिक वाला तो रोल ही नहीं है। साथ ही में हम देखने वाले हैं मेनली कि यार वन फिफ्टी वन एटी तक आगे कौन सी रहती है और जो भी आगे रहती है कितना आगे रहती है, वो मेनली आज हम देखने वाले हैं। दोनों में ही फुल सिस्टम एग्जॉस्ट लगे हुए हैं। अपनी बाइक में लगा है ऑस्टिन रेसिंग का फुल सिस्टम एग्जॉस्ट और टेन are में लगा हुआ है एक्सिल का फुल सिस्टम एग्जॉस्ट। तो यहाँ ज़्यादा टाइम वेस्ट करते नहीं, चलते हैं, because इसके बाद आपके लिए रिएक्शन वीडियोस भी आने वाली है। जो भी चैनल पर नए हैं ना यार, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, let's get started. इतनी आगे जी नौ सौ, इतनी आगे कैसे हो सकती है यार जी नौ सौ? इतना डिफरेंस कैसे हो सकता है यार दोनों में?
मेरे को भी समझ में नहीं आया कि इतना डिफरेंस कैसे हो गया।
एक और राउंड लेते हैं, अब उसे डाल दो रोड मोड पे। ये राइडर मोड पे फुल पोटेंशियल और वो रेन मोड पे इतना डिफरेंस आ गया, इसलिए हम टेन are और इसकी ड्रैग रेस कर रहे हैं। अब गाइस सेकेंड राउंड कर रहे हैं। यहाँ पर फर्स्ट राउंड में बहुत आगे थी जब वो रेन मोड पे थी। अब मेरी सेट हो चुकी है राइडर मोड पे, ये आ गई है रोड मोड पे।
निकली आगे टेन are बहुत खतरनाक ही आगे निकली। इनिशियल में मुझे जहाँ तक लगता है एटी नाइन्टी तक तो आगे थी गाड़ी, ये तो बात मानना पड़ेगी। फर्स्ट गियर में बहुत क्विकली निकलती है, बट टेन are की रेव रेंज ज़्यादा है तो फिर वो बहुत ज़्यादा पुल होते जाती है। Let's see, अभी एक और राउंड करते हैं। इसे मैंने राइडर मोड पे ही डाल के रखा है। फुल पोटेंशियल में तो यार ऑब्वियस सी बात है वो निकलेगी, बट ये है कि मैं आपको वेट भी बताना चाहूँगा। मेरी बाइक का वेट है अराउंड two hundred twelve kgs और टेन are से ये बाइक भारी है। फिर भी आप देखो यहाँ पर इनिशियल में अपनी बाइक आगे थी। क्या ही लुक देती है यार, आप ये लुक देखो, इसलिए सबकी ये ड्रीम बाइक है। जो प्रेजेंस आता है ना इसका। इनिशियल में सेवेंटी एटी तक ये आगे थी मेरे ख्याल से, और फिर जो आगे निकली,
मैंने देखा नहीं यार, मेरा ध्यान पूरा आगे था।
अरे बट मैं आगे था इनिशियल में आपसे।
थोड़े से आगे निकले थे, फिर मैं आगे निकल गया था।
अरे वो तो निकलोगे ही आगे। चलो अब ये डिसाइड हुआ है कि अब दोनों बाइक्स को हम डाल रहे हैं स्पोर्ट्स मोड पे, two hundred three P S, one twenty five P S. आगे रहती है इनिशियल में तो क्या मज़ा आता है यार इसको पुल करने में। और गाइज ये भी जो मैं, ये देखो C V R aero full system लगा है उसमें। इनिशियल में आगे थी ये थोड़ी,
मेरा तो इनिशियल बहुत आगे लगता है ना, एक सौ चालीस एक सौ पचास पे लगता
नहीं तो फिर इसमें फिर से मीम बन जाएगी। हालांकि टेन are के लिए फैन बेस इतना है, मैं कुछ बोलूँगा नहीं। कैसी लगी फ्लाई बाय, मज़ा आया कि नहीं साउंड सुन के?
मजा आ गया।
आई थी आवाज़? कहाँ तक आती है?
उधर बंद दूर तक आती है।
घनी दूर तक, वाह
है। घनी दूर तक आवाज आए ना ना।
घनी। तो गाइज यहाँ पर एक बार करते हैं राइडर चेंज।
ये हवा कैसे आ रही थी?
सिकाड़ देगा मतलब, अच्छा सिका सिका
पूरा चेक कर रहे हैं वो कि कैसे चलती है गाड़ी।
चलानी है क्या भाई, चलानी है क्या?
इसके टायर कितने जा रहे हैं? इसके बाईस लाख की स्टार पे लेके आ जाते, स्टार पे लेके आ जाते।
हम्म हाँ दोनों गाड़ियां सेट है स्पोर्ट्स मोड पे। राइडर हमने चेंज कर लिए, मैं आ चुका हूँ टेन are पे। ये भी रिजर्व पे लग चुकी है, पहले सेंटर लेन में ले लेते हैं। अभी रिजल्ट आपके सामने रहने वाला है।
बहुत ज़्यादा पावर है यार इसमें तो। आपने इनिशियल में देखा होगा ये थोड़ा लैग लेती है, then जो पुल होते जाती है ना, मज़ा आ गया यार सच में आज तो राइड करने में। ऑलराइट गाइस, अभी फर्स्ट गियर चैलेंज कर रहे हैं। फर्स्ट गियर में इनिशियल में कौन आगे रहती है? फर्स्ट गियर पे आगे जाती है अपनी। फर्स्ट गियर में इनिशियल में तो ये आगे थी, then Z नौ सौ को टेन are ऐसे चीरते हुए पीछे छोड़ती है। I hope आपको आज की वीडियो में मज़ा आया होगा। अब आपको नेक्स्ट और भी तगड़े ब्लॉग्स देखने को मिलने वाले हैं, इसलिए यार चैनल पर बने रहना। साथ ही में यार ये बहुत जल्दी व्हीली पॉपअप करती है,
थोड़ा सा डर लगता है क्योंकि मैंने भी जब इसको चलाई थी ना, जब ऊपर ही आ जाती, इसलिए मैं थोड़ा सा उसको देख के ही खींची मैंने उसको कि एकदम से ऊपर एकदम बिजली।
ऊपर ही आ जाती है, इसलिए Z nine hundred को विली मशीन बुलाते हैं। वैसे उसकी रेव रेंज आपको दिखा देता हूँ, ये ट्वेल्व थाउजेंड तक आर पी एम, और यहाँ पर आप चेकआउट करो इसमें अराउंड मेरे ख्याल से सिक्सटीन होगा, यहाँ पर sixteen thousand R P M तक है। तो कहीं ना कहीं ये जो रेव रेंज ज़्यादा दिख रही है ना, तो उसके कारण इसका जो टॉप एंड है बहुत बढ़िया हो जाता है। तो गाइज़ यही थी आज की ड्रैग रेस वीडियो। कैसी लगी ये वीडियो कमेंट में ज़रूर बताना। इस वीडियो के थ्रू चैनल पर आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। सो गाइज़ मिलते हैं ऐसे एक इंटरेस्टिंग कॉन्टेंट के साथ।